Hello friends, एक और नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। और आज हमारे सामने टोयोटा की Urban Cruiser या फिर आप कह सकते हो मारुति की VITARA BREZZA। और यहाँ पे मिल जाता है हमें dual function LED DRLs which also act as indicators और ड्यूल एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प का सेटअप क्रोम एसेंट्स के साथ। क्रोम एसेंट के साथ हमें मिल जाता है यहाँ पे फॉग लैम्प। टोयोटा और मारुति सुजुकी इंडिया में साथ में कोलेबोरेशन करके काम करते हैं। और ये कुछ गाड़ी का फ्रंट से लुक एंड टोयोटा का लुक बहुत ही अच्छा लगता है और गाड़ी की लुक्स को काफ़ी अच्छा बढ़ा देता है। और ये मिल जाती है हमें two smart keys with lock and unlock feature and keyless entry. और ये कुछ गाड़ी का फ्रंट से look. Toyota logo is looking just superb. It just changes the whole figure of the car. अगर आपने गाड़ी पहले कभी देखी नहीं होगी so you will love this car because it's not a Maruti S. और यहाँ पे हमें टो हुक मिल जाता है नीचे और काफ़ी अच्छा बम्पर का ड्यूल टोन डिज़ाइन है इस गाड़ी में। और ये कुछ इसका front look and safety rating में भी काफ़ी अच्छी गाड़ी है ये। Build quality is really good. और यहाँ पे हमें इंसुलेशन भी मिल जाती है फॉर बेटर एनवीएच लेवल्स। और ये 1.5 लीटर का काफ़ी पावरफुल के सीरीज का petrol engine, four cylinder engine है जो प्रोड्यूस करता है 105 पीएचपी की पावर और 138 एनएम का टॉर्क। एंड फ्यूल एफिशिएंसी इसकी 17 टू 18 रहती है हाईवेज पे और सिटी में रहती है अराउंड 15 किलोमीटर पर लीटर। और ये कुछ गाड़ी का फ्रंट से look and this is the whole front headlamp unit. यहाँ पे भी जो फॉग लैम्प्स मिलते हैं इनकी भी ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी है। और ये कुछ गाड़ी के साइड से प्रोफाइल। सब फोर मीटर गाड़ी है, सो फोर मीटर से इसकी कम है लेंथ, 3995 एम एम इसकी ओवरऑल लेंथ है। एंड ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे आपको साइड बॉडी क्लैडिंग भी मिल जाती है, डिस्क ब्रेक मिल जाती है फ्रंट में, काफ़ी wide tyre, two one five sixty R sixteen का डायमंड कट अलॉय व्हील मिल जाता है आपको और काफ़ी अच्छी प्रोफाइल का टायर है। सस्पेंशन सिस्टम मिल जाता है मैकफर्सन एंड साइड ओआरवीएम्स मिल जाते हैं electrically adjustable and foldable. So these are electrically foldable and adjustable. बाकी कुछ गाड़ी का इंटीरियर। अब चलते एक्सटीरियर पे वापस। और यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है 195 एम एम की। एंड रियर में आपको मिल जाती है ड्रम ब्रेक्स। यहाँ पे आपको पैसिव एंट्री भी मिल जाती है को पैसेंजर वाली साइड पे। और ओवर इलेक्ट्रिकली ओपन हो जाते हैं। ऊपर आपको नॉर्मल एंटीना मिलेगा सेंटर में और रूफ रेल्स मिल जाती है काफ़ी स्ट्रॉन्ग इनबिल्ट रूफ रेल्स। 48 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है पेट्रोल टैंक की, जो कि बहुत ज़्यादा है, रेंज काफ़ी अच्छी रहेगी। क्वार्टर ग्लास पैनल मिल जाता है एंड ब्लैक सी पिलर मिल जाता है। ये कुछ गाड़ी का रियर से लुक। और जो रेड टेल लैम्प का ड्यूल टोन डिज़ाइन है, डबल स्प्लिट टेल लैम्प है, ये काफ़ी अच्छा लगता है एलईडी में। और ये कुछ रियर बम्पर की लुक। यहाँ पे आपको मिल जाते हैं reflectors and rear parking sensors body coloured bumpers पे।
और यहाँ पे आपको Urban cruiser मिल जाएगा क्रोम में, टोयोटा की बैजिंग, रियर वाइपर और ये लाइट का डिज़ाइन आप देख सकते हैं, one of the best in segment लगता है। रात को देखने में काफ़ी अच्छा लगता है आइज़ को। और यहाँ पे आपको रियर डिफॉगर भी मिल जाता है, रियर वाइपर मिल जाता है, रियर स्पॉइलर मिल जाता है, टेल लैंप मिल जाता है, हाई स्टॉप। यहाँ पे आपको मिल जाता है रियर व्यू कैमरा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेल गेट ओपनिंग मिल जाती है, बूट लाइट भी मिल जाती है आपको। और boot space इसका 328 litres का है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैबिन बूट लाइट मिल जाती है जो कि आपकी बूट में हेल्प करती है नाइट विजन में। और यहाँ पे आपको स्पेयर व्हील मिल जाता है 16 इंच का स्टील रिम, टायर साइज छोटा है 205 है। और रियर पार्सल ट्रे भी मिल जाती है, दो हेडरेस्ट मिल जाते हैं आपको एडजस्टेबल, एंड 60-40 का रियर स्प्लिट मिल जाता है रियर सीट्स पे। सो आप लगेज को काफ़ी ईजिली और एफिशिएंटली पैक कर सकते हैं। So this is Toyota Urban Cruiser, looks very good. अब चलते हैं इसकी साइड प्रोफाइल पे, तो यहाँ पे हमें मिल जाती है काफ़ी बढ़िया कलर कॉम्बिनेशन। तो अब चलते हैं इसके रियर कैबिन में। सो रियर डोर आपको हैवी मिल जाता है, not that much heavy as other Toyota cars but good build quality. Child safety lock मिल जाता है, रियर आर्मरेस्ट टाइप की सपोर्ट मिल जाती है, grab handle, internal door lock मिल जाता है आपको, क्रोम एंड 1 लीटर की बॉटल स्पेस, स्पीकर मिल जाता है डोर पे। और ये कुछ इसका रियर कैबिन। फ्रंट सीट्स को मैंने अपनी हाइट के अकॉर्डिंगली एडजस्ट किया जो कि सिक्स फीट टू इंचेस है विद माई शूज़। और अब चलते हैं इसके रियर कैबिन में और देखते हैं कितनी अच्छी स्पेस मिल जाती है। तो स्पेस के मामले में कुछ खास नहीं है अकॉर्डिंग टू सेगमेंट, बट आपको एक एफिशिएंट स्पेस मिल जाती है। एंड तीन अडल्ट्स नहीं बैठ सकते रियर सीट्स में, two adults and one child can sit easily. और यहाँ पे आपको मिडल में केबिन लाइट्स मिल जाती है। So this is it. Rear armrest मिल जाता है with cup holders. So comfort wise rear cabin is good, but you don't get rear AC vents. And this is it. So adjustable headrest, comfort, grab handle मिल जाता है ऊपर आपको दोनों side with coat hangers. So guys अब चलते हैं इसके फ्रंट कैबिन में। ड्राइवर साइड भी आपको पैसिव एंट्री मिल जाती है। सो कीलेस एंट्री इस कार में आपको मिल जाती है। एंड ये कुछ इसका ड्राइवर साइड डोर, यहाँ पे आपको क्रोम डोर हैंडल मिल जाता है, ग्रैब हैंडल मिल जाता है, पावर विंडो के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। And let me switch on the car. So driver side window आपको auto down and auto up function के साथ मिल जाती है, जैसे कि आप देख सकते हैं।
And all four power window के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। यहाँ से आप लॉक एंड अनलॉक भी कर सकते हैं इलेक्ट्रिकली। और ये कुछ गाड़ी का फ्रंट कैबिन, काफ़ी अच्छी सीट्स मिल जाती है। हाइट एडजस्टेबल आपको ड्राइवर साइड सीट मिल जाएगी। एंड साइड कुशनिंग भी काफ़ी अच्छी है। फैब्रिक अपॉल्स्ट्री मिल जाती है आपको Toyota Urban Cruiser में। And this is the interior. Leather wrap steering wheel मिल जाता है, टोयोटा का लोगो, ड्यूल एयर एयरबैग्स मिल जाते हैं आपको। और यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, जिसमें आपको engine RPM meter as well as speedometer मिल जाता है, odometer and all basic details. और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आप फाइव कलर का कॉम्बिनेशन भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं white, red, blue and all that, green. So that looks really amazing. काफ़ी अच्छा आपको फील देता है ये during night rides. This is it. Now let's get into the interior. So यहाँ पे आपको मिल जाता है काफ़ी अच्छा इंटीरियर और यहाँ पे डोर पे आपको मिल जाता है ट्वीटर्स दोनों साइड। यहाँ पे इंजन स्टार्ट स्टॉप का स्विच है और यहाँ से आप इलेक्ट्रिकली फोल्ड कर सकते हैं ओ को एंड एडजस्ट भी कर सकते हैं। So this is it how I am adjusting. और यहाँ पे आपको हेडलाइट लेवलर मिल जाता है हेडलैम्प का। Engine automatic start stop switch function का भी मिल जाता है इसमें आपको ऑप्शन। और ये लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील इसका काफ़ी अच्छा है, ओ ई एम टाइप है इसलिए काफ़ी अच्छी फिटिंग होती है। स्टीयरिंग व्हील आपको मिल जाती है टिल्ट एडजस्टमेंट के साथ, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट नहीं मिलती इसमें। लेफ्ट साइड में आपको ऑल मीडिया कंट्रोल्स मिल जाते हैं, वॉल्यूम अप डाउन, और नीचे वाली साइड पे आपको कॉल एक्सेप्ट डिक्लाइन का ऑप्शन मिल जाता है एंड ब्लूटूथ। राइट साइड पे आपको सारे क्रूज कंट्रोल के फंक्शन मिल जाते हैं। क्रूज कंट्रोल को सेट कर सकते हैं आप और कैंसिल भी यहीं से कर सकते हैं। And you can increase the speed by two kilometre per hour by pressing the plus and minus, you can decrease. और यहाँ पे आपको देख सकते हैं रेंज वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाता है। अब मैं आपको इसकी फ्रंट लाइट्स ऑन करके दिखाता हूँ, प्रोजेक्टर हेडलैम्प का जो यूनिट है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे डिज़ाइन मिल जाता है आपको। प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाता है फॉर लो बीम, दोनों साइड पे आपको for high beam also, and fog lamps मिल जाते हैं white light. So that is really good. और यहाँ पे आपको मिल जाता है आर्म रेस्ट स्लाइडेबल, और यहाँ पे आपको अच्छी खासी स्पेस भी मिल जाती है बीच में, डीप स्पेस है। हैंड ब्रेक मिल जाती है मैनुअल, और two cup holders, automatic gear knob system मिल जाता है यहाँ पे आपको। फोर स्पीड का ही ऑटोमेटिक सिस्टम है। ऑटोमेटिक एसी मिल जाता है इसमें आपको, जैसे कि आप देख सकते हैं।
और ऊपर आपको नॉर्मल रियर व्यू कैमरा मिल जाएगा, नॉर्मल क्वालिटी का, विद अडेप्टिव गाइडलाइंस नहीं मिलती इसमें, नॉर्मल गाइडलाइंस मिलती है आपको। और ये सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम है। Touch quality is decent, it's not too good too bad, just okay. Central console में हैजार्ड लाइट का स्विच मिल जाता है और ऊपर आपको इलेक्ट्रोक्रोमिक आई मिल जाते हैं। सो इसको आपको बस दबाना और ऑटोमेटिकली ये डे और नाइट के हिसाब से एडजस्ट हो जाता है। और लेफ्ट साइड में आपको मिल जाता है ग्लव बॉक्स। सो काफ़ी अच्छी स्पेस मिल जाती है इसमें आपको। और ये कूलिंग ग्लव बॉक्स है ऊपर आपको जो मिल जाता है, तो स्पेस भी काफ़ी अच्छी है इसमें। और ये लेफ्ट साइड में आपको वेंट मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको मिल जाता है ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट, यूएसबी ऑक्स का भी आपको सॉकेट मिल जाता है। So charging and all electrical equipments जो भी आपको यूज़ करने को उसमें दिक्कत नहीं आएगी, आपको बेसिक सारी चीज़ें मिल जाती है इस गाड़ी में।
सो गाइस अभी हम करने वाले हैं Urban Cruiser के साउंड सिस्टम का पूरा म्यूजिक सिस्टम का साउंड टेस्ट। सो इसमें दो ट्विटर और चार स्पीकर्स मिल जाते हैं। अब करते हैं हम वॉल्यूम को फुल ऊपर तक।
We'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.